दोस्तों, आज का वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लेकिन आज का वीडियो सबसे शानदार वीडियो में से एक होगा। शुरू करते हैं आज का शानदार वीडियो। दोस्तों, आज का सबसे पहला प्रश्न बना है इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगस्त 2020 में भारत के अगले चुनाव आयुक्त यानी कि इलेक्शन कमिश्नर कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा राजीव कुमार। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। देखो, एक चीज़ याद रखना, बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही कॉमन सा नेम है, इस वजह से भूलना भूल जाते हैं। जैसे कि देखो, अ-, अशोक लवासा है, थोड़ा सा अलग सा नाम है, याद रहेगा। अरविंद बोबड़े अलग सा नाम है, याद रहेगा। लेकिन राजीव कुमार, राजीव त्यागी, अरविंद सक्सेना, ये जो नाम है बड़े कॉमन से नाम होते हैं और ये लोग भूल जाते हैं। तो याद रखना, इस समय अगस्त 2020 में भारत के जो अगले चुनाव आयुक्त बनाए गए हैं उनके नाम की घोषणा करी है राजीव कुमार के नाम से। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा, राजीव कुमार को बनाया गया है। इसमें आप एक फ़ोटो देख सकते हैं जिसमें कि देखो मैंने दिखाया है आपको, ये इलेक्शन कमीशन का लोगो दिख रहा है। यहाँ पर देखो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, और ये आपको राजीव कुमार का फोटो दिख रहा है जिनको नया चुनाव आयुक्त इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया है। आगे चलते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, हाल ही में इनसे पहले जो इलेक्शन कमिश्नर थे अशोक लवासा, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था और प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने उनके इस्तीफे को स्वीकार भी कर लिया था। ये जो राजीव कुमार हैं ये झारखंड कैडर के उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। अब चूंकि दोस्तों इसी क्वेश्चन से जुड़े हुए फैक्ट्स भी मैं आपको बताता हूं, तो इससे जुड़े हुए कुछ रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी डिस्कस कर लेते हैं। इस समय भारत का जो ज्यूडिशरी है, जो कि इलेक्शन कमीशन से ही जुड़े हुए और भी अदर डिपार्टमेंट्स हैं, उनमें कौन-कौन से हेड हैं उनको देख लेते हैं। पहला हो जाएगा कि इस समय भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है, तो जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े आंसर हो जाएगा। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया इस समय कौन है, तो मिस्टर के के वेणुगोपाल इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्वास मानिए ये प्रश्न एग्जाम में बार-बार घूम फिर कर आते हैं। इस समय भारत का सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया कौन है, तो mister Tushar Mehta right answer हो जाएगा। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रे-, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, जिसको कैट के नाम से जानते हैं, उसका चेयरमैन कौन है, तो जस्टिस एल नरसिम्हा इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ में भारत की जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है उसको भी रिवीजन कर लेते हैं लगे हाथ। तो भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, जैसे कि इस समय राज्यसभा के चेयरमैन कौन है, तो मिस्टर एम वेंकैया नायडू। राज्यसभा का डिप्टी चेयरमैन कौन है, तो वो है हरिवंश नारायण सिंह। इसके अलावा इस समय स्पीकर ऑफ लोकसभा कौन है, तो लोकसभा का स्पीकर है ओम बिरला जी। इस समय राज्यसभा का लीडर कौन है, तो वो है मिस्टर थावर चंद गहलोत।
इसके बाद में लीडर ऑफ अपोजिशन राज्यसभा में मिस्टर गुलाम नबी आज़ाद हैं और chief election commissioner Sunil Arora हैं। कैग इस समय कौन है, यानी कि comptroller and auditor general of India इस समय कौन है, वो बने, हाल ही में बनाए गए हैं जीसी मुर्मू, जो कि पहले गोवा राज्य, जम्मू कश्मीर राज्य के लेफ्टिनेंट गवर्नर हुआ करते थे, जिन्होंने अचानक से इस्तीफा दे दिया था और इनको कैग बना दिया गया है, comptroller auditor general of India. Election commissioner अभी राजीव कुमार को बनाया गया है। First Lokpal of India, Bharat का पहला लोकपाल कौन है? जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों सिर्फ एक क्वेश्चन में हमने उसके आ, आ, दाएं बाएं ऊपर नीचे जितनी भी इंफॉर्मेशन हो सकती है सबको कवर किया है। अगर आपको ये तरीका बहुत अच्छा लग रहा है तो बिना संकोच किए ये मत सोचना कि कोई दूसरा वीडियो को आकर लाइक करेगा, आप अपनी जिम्मेदारी उठाकर वीडियो को लाइक करें, सपोर्ट करें, उसी से हमें पता चलता है कि आपको चीज़ें पसंद आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं। अगला प्रश्न बनेगा कि भारत के किस राज्य में एक संकल्प बुजुर्गों के नाम से एक अभियान की शुरुआत करी गई है? तो आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश राज्य में इस अभियान की शुरुआत करी गई है। तो भारत के राज्य मध्य प्रदेश में बुजुर्गों को लेकर एक अभियान की शुरुआत करी गई है जिसका नाम है एक संकल्प बुजुर्गों के नाम। अब इसमें क्या होगा कि मध्य प्रदेश में एक जिला है छतरपुर, छतरपुर पुलिस के द्वारा इस अभियान को शुरू किया गया है, जिसमें कि कोरोना महामारी के दौरान पर बुजुर्ग व्यक्तियों के लिए, ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति जो घर पर अकेले रह रहे हैं, उनकी कोई हेल्प करने के लिए नहीं है, एक संकल्प बुजुर्गों के नाम नाम से अभियान की शुरुआत उन्होंने करी है। इसमें वो करेंगे क्या, ऐसे बुजुर्गों को समय पर उनके स्वास्थ्य की देखभाल करना, उनको भोजन संबंधी सुविधाएं प्रोवाइड कराना, उनको मेडिसिन्स वगैरह, मेडिकल हेल्प वगैरह जो उनको चाहिए होती है, इन सभी चीज़ों को देखते हुए इस अभियान की शुरुआत करी गई है। अब चूंकि हमने इसमें मध्य प्रदेश की बात करी है तो मध्य प्रदेश से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको हम लोग कवर कर लेते हैं। मध्य प्रदेश का फॉर्मेशन हुआ था 1 नवंबर 1956 को, याद करते हुए चलना क्योंकि ये बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, टोटल जिलों की संख्या है 52। इस समय मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और आनंदीबेन पटेल को मध्य प्रदेश का एडिशनल गवर्नर बना रखा है, वैसे वो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं। मध्य प्रदेश में लोकसभा सीट है 29, राज्यसभा सीट है 11 और विधानसभा सीटें हैं 230। मध्य प्रदेश के राजकीय पक्षी की बात करी जाए तो दूधराज, राजकीय पशु बारहसिंघा, राजकीय पुष्प लिली, राष्ट्रीय राजकीय फल आम और राजकीय वृक्ष है बरगद।
आगे चलते हैं, मध्य प्रदेश के कुछ डैम्स हैं जिसको डिस्कस कर लेते हैं, जैसे गांधी सागर डैम मध्य प्रदेश में चंबल नदी के ऊपर बना है। बान सागर डैम सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ये सोन नदी पर बना है। बरगी डैम इसको नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश में बनाया गया है। इसके बाद में है बरना डैम, जिसको बरना रिवर के ऊपर बनाया गया है मध्य प्रदेश राज्य के अंदर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न बनेगा कि अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से किसने कॉरपोरेट ग्राहकों के लिए ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम लॉन्च किया है? तो हाल ही में एक बैंक है जिसको एचएसबीसी बैंक के नाम से जानते हैं। एचएसबीसी बैंक ने स्पेशली कॉरपोरेट जो इनके ग्राहक हैं उनके लिए ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को लॉन्च किया है। इस प्रोग्राम को लॉन्च करने के पीछे का उद्देश्य क्या है, यहाँ पर इसके नाम से ही पता चल रहा है ग्रीन डिपॉजिट, यानी कि ये वातावरण में कार्बन डिपॉजिट को, कार्बन को कम करने के उद्देश्य से इन्होंने इस नए प्रोग्राम को लॉन्च किया है। तो इसमें ये ऐसे प्रोजेक्ट्स को आसानी से फाइनेंस प्रोवाइड कराएगी जो कि रिन्यूएबल एनर्जी, क्लीन ट्रांसपोर्टेशन और इको फ्रेंडली चीज़ों से रिलेटेड हैं, उनको ये बहुत आसानी से फाइनेंस प्रोवाइड कराएगी। तो इसका उद्देश्य आपको पता होगा सिर्फ और सिर्फ कार्बन उत्सर्जन को कम करना, सस्टेनेबिलिटी को डेवलप करना। इस उद्देश्य से ही एचएसबीसी बैंक ने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को हाल ही में लॉन्च किया है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में सरकार ने किसके लिए वैक्सीन प्रशासन पर एक राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह, जिसको हिंदी में बोलते हैं national expert group on vaccine administration की स्थापना करी है। तो हाल ही में सरकार ने अगस्त में कोविड नाइन्टीन से फाइट करने के लिए एक नेशनल एक्सपर्ट ग्रुप बनाया है और वो वैक्सीन को एडमिनिस्ट्रेशन करेगा कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड। अब ये ग्रुप क्या करेगा, ये जो नेशनल एक्सपर्ट ग्रुप है ये पूरे वर्ल्ड में देखेगा कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन से रिलेटेड क्या काम हो रहे हैं पूरी दुनिया में और भारत उसके कंपैरिजन में कहाँ पर लाई करता है और हम किस तरीके से दुनिया में सबसे अग्रणी हो सकते हैं कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन को डेवलप करने के लिए। हालांकि रसिया ने अभी अपनी वैक्सीन को लॉन्च कर दिया है, लेकिन उसके बाद में भी वैक्सीन लॉन्च करने में काफ़ी रेस लगी हुई है। अगला प्रश्न बनेगा कि विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 यानी कि वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2020 किस खिलाड़ी ने जीत लिया है? तो आंसर हो जाएगा रोनी ओसुलिवन, ओसुलिवन, रोनी ओसुलिवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में रोनी ओसुलिवन नाम से एक प्लेयर है जिन्होंने वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब अपने नाम कर लिया है। रोनी ओसुलिवन का फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिन्होंने हाल ही में एक प्लेयर है जिसका नाम है कीरन विल्सन, उनको हराकर उन्होंने वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2020 को जीत लिया है। तो रोनी ओसुलिवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, देखिए अभी दोस्तों आप सभी को पता है कि अब बैंक, एसएससी और रेलवे के जो एग्ज़ाम होते थे उन सभी को मर्ज करके कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट कराने के लिए सरकार ने अनाउंस किया है और इस कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट को कंडक्ट कराएगी एक एजेंसी जिसका नाम है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी एनआरए, जिसको एनआरए के नाम से जानते हैं। तो चूँकि अभी इसको अभी इस्टेब्लिश किया गया है और इस डिपार्टमेंट को भी अभी बनाया गया है, तो इसको भारत के कौन से रजिस्ट्रेशन के तहत बनाया गया है? तो प्रश्न बनेगा, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी की स्थापना के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान करी है, वो किस अधिनियम के तहत इसको पंजीकृत किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860। इस रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत ही एनआरए को स्थापित किया जाएगा। तो ये तीनों चीज़ें समझ लेना, सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत एनआरए को स्टैब्लिश किया गया है, जो कि साल में दो बार सीईटी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट को कंडक्ट करवाने की आ, करवाएगा। तो ये ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में ही केंद्रीय कैबिनेट ने airport authority of India limited के कितने एयरपोर्ट्स को प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के तहत अडानी एंटरप्राइजेस को लीज पर दे दिए हैं? तो अडानी एंटरप्राइजेस को आ, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि थ्री। आप अगर कल न्यूज़ देख रहे होगे तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा डिबेट का विषय बना हुआ था कि ये जो इस समय की गवर्नमेंट है ये धीरे धीरे जितनी भी पब्लिक प्रॉपर्टी थी उसको प्राइवेट प्लेयर्स को देती जा रही है। जैसे कि अभी airport authority of India limited के जो तीन एयरपोर्ट्स थे उनको अडानी एंटरप्राइजेस को लीज पर दे दिया गया है। तो ये तीन एयरपोर्ट्स को अभी ये लीज पर दिया गया है, इससे पहले भी कुछ एयरपोर्ट्स को दिया जा चुका है। तो ये आप देख सकते हो इसमें एक प्रोग्राम है सरकार का जिसमें कि public private partnership triple P जिसको बोलते हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत इसको किया गया है। इसमें देखो लिखा है सेंटर टू लीज, यानी कि उसको लीज पर दे रही है three airports to Adani enterprises. तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये जो एयरपोर्ट्स हैं ये कहाँ पर स्थित हैं? ये जयपुर में है, गुवाहाटी में है, तिरुवनंतपुरम, ये सभी हवाई अड्डे हैं तीन जिसको हाल ही में लीज पर दिया जा रहा है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट जारी करी है जिसका नाम है youth and COVID nineteen impacts on jobs, education, rights and mental wellbeings. ये जो रिपोर्ट है इसको हाल ही में किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने जारी किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आईएलओ इसका राइट आंसर हो जाएगा।
तो इसका आप फोटो भी देख सकते हैं। ये जो रिपोर्ट है जिसका नाम है youth and COVID nineteen impact on jobs, education, rights and mental, mental well beings, इसको हाल ही में I L O international labour organisation के द्वारा जारी किया गया है। अब इस रिपोर्ट में कुछ फैक्ट्स हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जैसे कि इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में 50% जो यूथ है वो संभवतः चिंता और अवसाद से ग्रसित हो सकता है। चिंता किस बात की होगी? जैसे आप लोग अपना एग्जाम्पल ले सकते हैं, आपके मन में भी दिन में दिन तीन से चार बार ये ख्याल जरूर आता होगा कि कोई एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, हम अपनी तैयारी का क्या करेंगे, हम पढ़ तो डेली रहे हैं लेकिन अगर एग्ज़ाम ही नहीं होगा तो हम जॉब किस तरीके से लेंगे। आप जितने भी ज़्यादा टैलेंटेड हो लेकिन अगर आपको अवसर ही नहीं मिलेगा तो आप कैसे चीज़ों को जॉब ले सकते हो। ऊपर से ये प्रेशर, सोसाइटी का प्रेशर, फैमिली का प्रेशर, फैमिली की रिक्वायरमेंट्स, ये सब इतनी ज़्यादा है कि एक माइंड में एक प्रेशर क्रिएट होने लगता है कि मेहनत करें तो क्या करें, कहाँ करें, कैसे करें। अगर आपके साथ में ऐसा फील हो सकता हो रहा है तो आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा। तो 50% इसकी चपेट में आ, आ सकते हैं, जबकि अभी का अगर जो डेटा है तो वो है लगभग 17% लोग अभी से ही इस प्रेशर से ग्रसित हैं। तो ये जो डेटा है एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। इसके अलावा 38% युवा ऐसे हैं जिसको अपने करियर या भविष्य के बारे में स्पष्ट जानकारी नहीं है, जिनको नहीं पता है कि वो आगे चलकर क्या करेंगे, क्या बनेंगे, बस वो इस समय चलते जा रहे हैं। इसी के साथ में चूंकि इस रिपोर्ट को आईएलओ के द्वारा जारी किया गया था, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं उनका नाम है गाय राइडर। आगे चलते हैं, प्रश्न बनेगा किस, किस भारतीय मंत्रालय ने अगस्त 2020 में नई उड़ान योजना को लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा ministry of minority affairs. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने नई उड़ान नाम से एक योजना की शुरुआत करी है, जिसका उद्देश्य क्या होगा कि जितने भी आ, जो माइनॉरिटी लोग होते, स्टूडेंट होते हैं उनको यूपीएससी की तैयारी जो है इस योजना के तहत करवाई जाएगी, नई उड़ान योजना के तहत। तो सरकार के द्वारा ये अल्पसंख्यक समुदाय के लिए एक ऑफर, एक गिफ्ट है, जिसमें कि सिविल सर्विसेज परीक्षा की तैयारी इस समुदाय को करी जाएगी, जिसमें कि ऐसे स्टूडेंट्स को वित्तीय सहायता प्रदान करी जाएगी यूपीएससी की तैयारी करने के लिए। और पिछले तीन तीन वर्षों में लगभग 150 लड़के लड़कियां जो कि अल्पसंख्यक समुदाय से बिलोंग करते हैं, उन्होंने यूपीएससी में सिलेक्शन लिए हैं। तो अगर आप लोग भी अल्पसंख्यक से बिलोंग करते हैं तो नई उड़ान नाम से वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करें, आपको यूपीएससी की तैयारी सरकार के द्वारा करवाई जाएगी।
एक बैंक है जिसका नाम है लक्ष्मी विलास बैंक ने किस नाम से संपर्क रहित यानी कि कॉन्टैक्टलेस डिजिटल पहल की शुरुआत करी है? तो आंसर हो जाएगा Lakshmi Digi Go. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में लक्ष्मी विलास बैंक ने लक्ष्मी डिजी गो नाम से एक कॉन्टैक्टलेस डिजिटल सर्विस की शुरुआत करी है, जिसमें बैंकिंग सेक्टर की बहुत सारी सुविधाओं को बिना किसी को छुए, आपस में छुए डिजिटल तरीके से एक्सेस किया जा सकता है। तो लक्ष्मी डिजी गो नाम से इन्होंने अपनी इस सर्विस को शुरू किया है। चूँकि इसमें बात हुई है लक्ष्मी विलास बैंक के बारे में, तो इसका स्थापना हुआ था 1926 में। इसका हेडक्वार्टर स्थित है चेन्नई तमिलनाडु में और इसके एमडी और सीईओ का नाम है सुब्रमण्यम सुंदर। इसके अलावा दोस्तों हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है, जिस पर मैंने अलग से एक वीडियो बना दिया है। अगर इसके बारे में आप स्टैटिक जीके और Current Affairs दोनों कवर करना चाहते हैं तो अलग से जो वीडियो बनाया है चैनल पर उसको जाकर देख लेना। यहाँ पर मैं आपको Current Affairs का पोर्शन करवा देता हूँ, जैसे कि कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 कितने खिलाड़ियों को दिया गया है, तो आंसर हो जाएगा पाँच खिलाड़ियों को प्रदान किया गया है। किसको किसको दिया गया है इनमें नाम देख लेते हैं। रोहित शर्मा को जो कि क्रिकेट से हैं, मरियप्पन टी जो कि पैरा एथलेटिक्स हैं, मनिका बत्रा टेबल टेनिस से, विनेश फोगाट जो कि कुश्ती से हैं, रानी रामपाल जो कि हॉकी से रिलेटेड हैं। अब इन सभी का फोटो देख लेंगे सो that आपको लंबे समय तक याद रह जाए। रोहित शर्मा सभी लोग जानते होंगे। उसके बाद में है मरियप्पा थंगावेलू, इनका फोटो देख सकते हैं। मनिका बत्रा, इनका फोटो देख सकते हैं। विनेश फोगाट, उसके बाद में रानी रामपाल। तो ये सभी नाम आपको याद रखने हैं। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है कि हाल ही में एक एंट्री लेवल की जॉब सर्च करने के लिए एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है कोरमो जॉब्स ऐप। इसको हाल ही में इंडिया में किसने लॉन्च किया है, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। एंड अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ये मत सोचें कोई दूसरा कर देगा, हम तो सिर्फ वीडियो देखते हैं, ऐसा मत सोचें। आप लोग भी जिम्मेदारी से इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, दूसरे को मोटिवेट करें और ख़ुद भी मोटिवेट हों। Thank you.